शिवम त्यागी जी, चलिए ये समझ में आता है कि फूड डिपार्टमेंट की टीम निकलती है सर्वे करने के लिए, सीसीटीवी कैमरे लगवाने के लिए आप बोल देते हैं, आप अनिवार्य कर देते हैं कि ग्लव्स पहनने हैं, आपको मास्क पहनने हैं, लेकिन नेम प्लेट लगाने से मिलावट रुकने की कौन सी गारंटी आप लोगों को मिल रही है?
2006 में जो अधिनियम आया था उसमें खासतौर पर जब इन्हीं की सरकार थी, समाजवादी पार्टी वालों की, इन्होंने ही एक कानून बनाया था जिसमें कहा गया था कि इसमें जो है यहाँ पर कस्टमर मतलब जो ऑनर है, जो फूड उसको जॉइंट को चलाता है, उसका नाम और सारी आईडीज होनी चाहिए and it should be visible to the customer, उसमें हिंदू हो या मुसलमान। अब नेताजी पता नहीं क्यों चाहते थे ऐसा कि भाई हिंदू हो या मुसलमान, जिसकी भी है दुकान उसका नाम दिखाना चाहिए ग्राहक को। पता नहीं कौन सी उसके पीछे वो जो है वो उसके पीछे मिलावट रोकना चाहते थे। राजकुमार भाटी कौन से पूछ लेना चाहिए। दूसरा ये कहते हैं कि नाम लिखने से ऐसा क्या हो जाएगा, नाम लिखने से किसका जो है मिलावट रुक जाएगी। मैं ये भाजपा के प्रवक्ता से पूछना चाहता हूं। अरे भाजपा के नेता प्रवक्ता होते तो आप पूछ लेना, लेकिन आपके साथ इंडिया अलायंस में जो दिन रात लोग साथ रहते हैं बैठते हैं, अखिलेश यादव जी को एक फोन लगाइए, भाटी जी तो बड़े आदमी है, तुरंत पूछ लेंगे राहुल गांधी से, राहुल गांधी तुरंत पूछ लेंगे उधर वो क्या नाम है उनका, आ, हमारे जो, जो इनके मंत्री हैं हिमाचल सरकार के विक्रमादित्य जी, सीधा फोन लगा लीजिए भैया, तुरंत पता चल जाएगा आपको।
विक्रमादित्य सिंह।
2006 में जब नेताजी की सरकार में कानून बना रहे थे तब समझ में नहीं आ रहा था कि ये नाम लिखवाना क्यों चाहते हैं। एक चीज इन्होंने और कही, ये इनका कोई एजेंडा नहीं है, भाजपा वालों का एजेंडा है सिर्फ हिंदू मुस्लिम को बांटना, सिर्फ मुस्लिमों का जो बायकॉट करना है, दिल्ली में फलाना ये हुई वो हुई। कानपुर हिंसा का आरोपी निजाम कुरैशी, समाजवादी पार्टी का नेता, हिंदुओं की बायकॉट करने का, फाइनेंशियल बायकॉट करने की अपील करता है। व्हाट्सएप पे मैसेजेस वायरल होते हैं, जब उससे सफाई मांगी जाती है तो वो कहता है नहीं नहीं इसका पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, मैं पर्सनल कैपेसिटी में कर रहा हूं। मतलब ये निजाम कुरैशी जो है समाजवादी का नेता जो है वो हिंदुओं की बायकॉट कर रहा है, ओपनली कर रहा है, वो वायरल हो रही है, वो कहता है इससे कोई लेना देना नहीं, उसको इनको दिखाई नहीं देता। लेकिन यहां पर जब एक बात कही जा रही है कि शिवम हो या सलमान, नाम होना चाहिए, सीसीटीवी होने चाहिए, कहां पर?
आर्यन भाटी जी,
जहां कस्टमर बैठकर खाना खाता है वहां पर, जहां आप खाना बनाते हैं वहां पर, वहां पर जो मैनेजर है उसका नाम होना चाहिए, उसकी वेरिफिकेशन होनी चाहिए, वहां पर जो वर्कर है उसकी आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए, वेरिफिकेशन होनी चाहिए। IndiaTV में बाहर के सिक्योरिटी गार्ड से लेकर और अंदर के एम्प्लॉय और प्राची जी तक सबका वेरिफिकेशन, पुलिस वेरिफिकेशन, सब कुछ होना आवश्यक है।
ठीक है,
किसी भी फूड जॉइंट में कोई भी व्यक्ति काम करता है, किसी भी खाने में जहर मिलाकर भाग जाएगा।
नहीं बस मिलावट मिलावट रुकने की गारंटी कैसे, बस इतना बता दीजिए।
दस सेकंड और दे दीजिए, दस सेकंड, दस, दस सेकंड और दे दीजिए।
हाँ,
किस खाने में जहर मिलाकर भाग जाएगा, आइडेंटिफिकेशन नहीं होगी, उसका नाम नहीं पता होगा, पुलिस के पास उसकी वेरिफिकेशन नहीं होगी, तो भाई कहां से पकड़ेंगे? अब आपका क्या सवाल था आप पूछिए।
मेरा सवाल ये है, मिलावट कैसे रोक पाएंगे? ये कैसे सुनिश्चित होगा कि आगे से कोई नहीं थूकेगा, यूरिन वाली घटना नहीं होगी या मसालों में मिलावट नहीं होगी?
इसी तरीके हम हम इसी के बिल्कुल नहीं होगी। देखो देखो एक चीज बहुत सम्मान है, यहां इसमें हिंदू मुस्लिम का तो विषय बिल्कुल नहीं है, लेकिन माफ कीजिए भैया, मुझे ना वो पेशाब वाला जूस पी के तो भाईचारा नहीं बढ़ाना, थूक वाली रोटी खा के मैं भाईचारा नहीं बढ़ा सकता, राजकुमार भाटी जी को बढ़ाना है उनको बहुत बहुत मुबारक हो, शुभकामनाएं, वो बढ़ाए, हम नहीं बढ़ा सकते भाई।
हाँ। हाँ,
अखिलेश जी को बढ़ाना है वो बढ़ाए, इस तरह का जूस लें पिए क्या करें, हम नहीं बढ़ा सकते।
ठीक है,
इसमें कोई भाईचारे का विषय नहीं है, इसमें बहुत साफ है, हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या ईसाई, पारसी हो या जैन या फिर हो बौद्ध,
प्राची जी दस सेकंड।
ठीक,
जाति में कोई भी हो, अगड़ा पिछड़ा, सब एक दुकान पर जाते हैं, ना कोई कस्टमर का नाम पूछता, ना जाति पूछता, ना बनाने वाले की, ना पीने वाले की।
ठीक है,
तो जाहिर है ये सबके लिए है, इनको इसमें हिंदू मुस्लिम दिख रहा है, ये इनको शुभकामनाएं।
बहुत छोटा जवाब दीजिएगा राजकुमार जी, फिर तीन और मेहमान हैं उनके पास जा रही हूं। बोलिए भाटी जी।
बहुत छोटा, बहुत छोटा। प्राची जी, पूरी भारतीय जनता पार्टी इसी तरह चल रही है। जो आपने दो ढाई मिनट का भाषण दिया मेरे भाई ने, लेकिन जो आपने सवाल पूछा था उसे भूल गए। कहना सवाल क्या था आपका?
हमारे भाषण, अरे सबसे अंत में आवाज नहीं आई थी भाई।
शिवम भाई ने एक भी कोई नैतिक समर्थन में या उपयोगिता, शिवम भाई, शिवम भाई कृपया, कोई उपयोगिता नहीं बताई इसकी, केवल उदाहरण दिए।
नहीं नहीं आप बोलिए,
मुलायम सिंह यादव ने किया था, विक्रमादित्य कह रहे हैं, कोई पता नहीं किसी मुस्लिम का नाम नहीं।
नहीं बताई उपयोगिता,
तो आप इनसे आदर्श लेते हो, इनकी नकल पे चलते हो आप, आपको खुद नहीं पता इसकी क्या उपयोगिता है। मैं
नहीं नहीं, फिलहाल
बताई
कहना ये चाहता हूं, वो
तो
तो उपयोगिता मैंने।
जो आदेश था वो लाइसेंस हर, लाइसेंस हर दुकानदार के पास होना चाहिए,
जी।
ठीक।
लाइसेंस में सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसमें ऑनर का नाम होना चाहिए, वो विजुअल होना चाहिए, लगा हुआ होना चाहिए दुकान में, उसमें कोई आपत्ति नहीं, आप भी लगवाओ।
जी। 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 जी, यही तो कर रहे हैं
आप कह रहे हो बोर्ड लगाना पड़ेगा, उस पर दुकानदार जो सेलमैन है उसका
भाई।
नहीं तो राजकुमार भाटी जी, यहाँ हम सब बैठे हैं, यहाँ हम सब बैठे हैं, सबके नीचे नाम लिखा हुआ है, सब अपनी पहचान उजागर करके तो बैठे हैं ना।
नाम लिखना पड़ेगा, जो सर्विस दे रहा है उसका नाम लिखना पड़ेगा। आप जी जी
अब यहाँ कोई भेदभाव तो नहीं हो रहा कि भाटी जी से मैं बात नहीं करूंगी या मैं दानिश जी से
नहीं, ये, ये, ये अलग विषय है।
नहीं, एक तरीका और है इसका,
बात नहीं करूंगी,
No no
एक तरीका और
नाम उजागर है ना।
no no no,
है। प्राची जी, नहीं दस सेकंड दे दीजिए, दस सेकंड दे दीजिए, मैं बस एक ही चीज कहना, नहीं
मैं तीन और मेहमान है, फिर शिवम तुरंत आपके पास लौट रही हूँ। दानिश जी, हाँ
ये
दस सेकंड और दे दीजिए।
हाँ,
मैं इसमें एक चीज कहना चाहता हूं, इसमें एक और तरीका है, एक और तरीके से हो सकता है सारी चीजें। इस हिंदुस्तान में जितने भी लोग हैं ना, इन सबका नाम बदल के हिंदू नाम ही रख दो, ताकि कोई आमिर, कोई सोहेल, कोई राशिद, इस तरह के लोग अगर इस तरह की घटना करे तो उसका नाम शिवम रख दो, फिर इनको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी हमारे भाटी जी को।
सुन लो आप इनका भाईचारा, ये इनकी घटिया सोच है, ये इनकी घटिया सोच है शिवम।
अरे।
अच्छा।